हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-02 आधुनिक विश्व मॉडर्न वर्ल्ड के सेकंड यूनिट को पढ़ने जा रहे हैं। शॉर्ट वीडियो की मदद से हम जानेंगे कि सेकंड यूनिट के अंदर में कौन-कौन से टॉपिक हैं, किस तरह के क्वेश्चंस बनते हैं और Exam में कैसे उन क्वेश्चंस को पूछा जाता है और उन क्वेश्चंस के आंसर हम कैसे लिखेंगे, कैसे अच्छे नंबर लाएंगे, इस शॉर्ट वीडियो की मदद से हम जानेंगे। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी स्टूडेंट से एक रिक्वेस्ट भी रहेगा कि एक भी यूनिट को मिस मत करना, क्योंकि सारे यूनिट एक दूसरे से इंटरलिंक हैं। एक टाइम पीरियड चल रहा है, एक के बाद दूसरा आता है। ठीक है, चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं बात करूं सेकंड यूनिट के बारे में। सेकंड यूनिट के अंदर में टोटल दो इंपॉर्टेंट टॉपिक बनते हैं और उसी के बेस पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके Exam के अंदर में। सेकंड यूनिट का नाम है आधुनिक विश्व मॉडर्न वर्ल्ड और मूलभूत घटक। ठीक है, मतलब जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है ना, एलिमेंट होता है ना एक आधुनिक विश्व के अंदर में कौन-कौन सी चीज़ें हैं उसके बारे में यहाँ पे बात करता है। अब देखो, लोगों को पुनः जागरण मिल गया, उसके बाद लोगों का ज्ञान उदय हो गया। अब ज्ञान उदय होने के बाद सबसे जरूरी चीज़ क्या होता है, राज्य। ठीक है, तो यहाँ पे राज्य का सिद्धांत के बारे में बात करते हैं। पहला यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, राज्य का सिद्धांत क्या है या फिर राज्य क्या है। दोनों के अंदर में सेम आंसर आप लिखोगे। राज्य का सिद्धांत क्या है, आप देखो, फॉर एग्जाम्पल एक व्यक्ति एक जगह पे रह रहा था, वहां पे उसने सबसे पहले पशुपालन का शुरुआत किया। ठीक है, पहले तो घूमते थे, एक जगह से दूसरी जगह घूमते थे, फिर उन्होंने पशु पालना शुरू किया। फिर पशु पालते पालते धीरे धीरे वो कृषि व्यवस्था की ओर आने लगे और वो पशुपालक कृषि बन गए। ठीक है, वो फिर परमानेंट कृषक के तौर पे जाने जाने लगे। ठीक है, जैसे ही वो कृषक की भूमिका में थे, उसके बाद उन्होंने क्या किया, अपने जगह का विस्तार करना शुरू किया, खेती कर रहे थे, कुछ लोग और भी आके नए बस गए वहां पर। ठीक है, धीरे धीरे क्या हुआ, पूरी एक व्यवस्था बन गई। किस तरह की, एक रूल रेगुलेशन सेट कर दिया गया कि ये किया जा सकता है, यहाँ पे ये करना मना है, ऐसा करना है, ये नहीं करना, वो चीज़ें, मतलब एक व्यवस्था उन्होंने कायम कर दी। जिस क्षेत्र में वो व्यवस्था कायम की गई उस क्षेत्र को हम राज्य के नाम से जानते हैं, उसको हम राज्य का सिद्धांत कहते हैं। ये आम बोलचाल की भाषा में आपको जिस तरह से समझ में आना चाहिए वो टॉपिक, वो मैंने समझाने की कोशिश करी है। बुक की लैंग्वेज अलग है, बुक वाली आप बुक में से पढ़ लीजिएगा, यहाँ पे आप समझिए टॉपिक क्या कह रहा है। ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पर राज्य का सिद्धांत। ठीक है, अब देखो आधुनिक विश्व का मूलभूत घटक। अगर कभी भी हम विश्व का निर्माण करेंगे तो सबसे पहले हम क्या देखेंगे, उसमें देश कौन-कौन से हैं, राज्य कौन-कौन से हैं। तो यहाँ पे राज्य और देश की बात कर रहे हैं। यहाँ पर जब हम विश्व स्तर पर हम बात करते हैं, देश को भी हम राज्य का दर्जा देते हैं। ठीक है, समझ में आता है। तो मूलभूत घटक के अंदर में कभी भी जब हम बात करते हैं लोकतंत्र व्यवस्था की या किसी भी व्यवस्था की, तो सबसे पहले हम राज्य को देखते हैं कि राज्य का निर्माण होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। ठीक है, तो उन्होंने क्या किया, एक व्यवस्था कायम करी और वो व्यवस्था ही आगे चल के राज्य कहलाता है। ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे पहला टॉपिक तो ये हो गया। इसके अंदर में जो क्वेश्चन बनते हैं, कई बार ये बन जाता है कि महात्मा गांधी ठीक है, महात्मा गांधी का राज्य का सिद्धांत क्या था, तो वहाँ पे स्वराज, ठीक है, अपना शासन हो, ग्रामीण उदय, ग्राम पूरा मतलब जो एक विश्व हो या पूरा एक जो समुदाय हो, क्या हो, ग्राम हो, ठीक है, इस तरह का उनका सपना था महात्मा गांधी का। ठीक है, उदारवादी राज्य का सिद्धांत क्या है, मार्क्सवादी राज्य का सिद्धांत क्या है, तो इस तरह से क्वेश्चंस यहाँ पे बन सकते हैं। या फिर क्वेश्चन घुमा फिरा के ये भी पूछ सकता है कि उदारवादी कोई मान लो इतिहासकार या फिर विचारक का नाम ले लेगा और उसके बेसिस पे बोलेगा कि राज्य का सिद्धांत क्या है। जैसे जॉर्ज स्टुअर्ट है, ठीक है, जॉन स्टुअर्ट मिल है, ठीक है, जॉन स्मिथ मिल है, ऐसा करके जो भी इतिहासकार है, ठीक है, किसी भी इतिहासकार का नाम ले लो जो उदारवादी या फिर मार्क्सवादी विचारधारा से संबंधित है, उनके नाम के थ्रू भी पूछा जा सकता है कि राज्य के सिद्धांत को बताइए। इसके बेसिस पे भी नंबर आपको मिलेंगे। यहाँ पे जो दूसरा टॉपिक आता है हमारा पूंजीवादी से आता है, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के बारे में। इसके नॉर्मली एक तो आलोचना क्वेश्चन बनता है कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की आलोचना किस प्रकार से हुई, क्या खासियत थी, ठीक है, क्या विशेषता थी इस तरह से, और उसकी आलोचना क्यों की गई, ये क्वेश्चन रहता है। आलोचना करने का रीज़न क्या था, यहाँ पे हम मेनली आलोचना के बारे में ही बात करेंगे। रीज़न क्या था कि पूंजीवादी व्यवस्था से जो ये पूरा टाइम पीरियड है, ठीक है, पूंजीवादी व्यवस्था से क्या हुआ कि एक तरह से एक जो तबका था वो पूरी से दबा रह गया, ठीक है, एक तबका बहुत ज़्यादा ऊपर आया, एक तबका नीचे दबा रह गया, निम्न वर्ग को ज़्यादा फायदा नहीं हुआ, ठीक है, नुकसान हुआ। और पूंजीवादी अर्थव्यवस्था से अर्थव्यवस्था तो बढ़ी पर कई जगह पे चीज़ें दबी रह गई और वो आगे नहीं बढ़ पाई। तो यहाँ पे ये चीज़ें आपको दिखाना होता है, ठीक है, समझ में आता है। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में से जो क्वेश्चन बनेगा वो दो विचारकों के डिफरेंस के बेसिस पे बनेगा। जैसे मान लो मार्क्स, ठीक है, कार्ल मार्क्स और एंगल्स करके जो विचारक थे, उनकी क्या मानना था, उनका क्या विचारधारा था पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को लेकर, इस तरह से आ जाएगा, ठीक है, कि मार्क्स और एंगल्स की विचारधारा को समझाइए पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की आलोचना करते हुए, इस तरह से क्वेश्चन बन सकता है। पूंजीवादी आलोचना, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की आलोचना कीजिए तथा मार्क्स और एंगल्स की विचारधारा को समझाइए, तो ये भी इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो यहाँ पे आपको ये बताना है कि मार्क्स की विचारधारा क्या थी, एंगल्स की विचारधारा क्या थी पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के संदर्भ में। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था क्या होता है, तो जहाँ पर हम औद्योगिक चीज़ें मतलब पैसे को, निजी संपत्ति को अधिकार देते हैं, निजी संपत्ति को बढ़ावा देते हैं। और ये टाइम पीरियड क्या चल रहा है, तो यहाँ पर 1917 का मान लो एक टाइम पीरियड चल रहा है जहाँ पर सोवियत संघ में रूसी क्रांति की शुरुआत हो चुकी है और पूरे विश्व के अंदर में पूंजीवादी बहुत ही जोर शोर से बढ़ रहा है। आधुनिक विश्व के अंदर में पूंजीवादी बहुत तेजी से बढ़ रहा है। तो उस टाइम पीरियड की यहाँ पे बातचीत की जा रही है दोस्तों, ठीक है, समझ में आता है। तो ये हमारा सेकेंड यूनिट था, आगे की वीडियो में हम थर्ड यूनिट पढ़ेंगे और आपका कैसा रिस्पॉन्स रहेगा इस वीडियो पे वो वीडियो मुझे बताएगा कि आप मुझे थर्ड यूनिट की वीडियो बनानी है या नहीं बनानी है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और रिस्पॉन्स दें जिसके बेसिस पे मैं आगे की वीडियो बना सकूं। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.